आज Amrita Peetam जी का जनम दिन है वही Amrita Peetam जिसको मैंने 14 साल की उमर से पढ़ना शिरू किया और अपना गुरू मान लिया मैं Amrita Peetam जी से मिलना चाती थी पर उनसे मिल नहीं पाई पर एक बहुत सुनरा मौका मिला मुझे इम्रोज जी से मिलने का उस दिन मैंने जो उनका इंट्रिव्यू लिया आज उसको सुनाने से सुनाने का बेतरीन मौका है उनके जनम दिन पर मेरा इंट्रिव्यू इम्रोज जी द्वारा लिया गया और उनसे सुनी हुई बाते जब मैं इम्रोज अम्रिता के घर पहुंची तो उनका घर एक सुन्दर सा जो अब नहीं रहा बहुत सुन्दर हर्याली से सजा हुआ था अम्रिता इम्रोज के पूरे वजूद से जुड़ा हुआ अनुखा संगम एक खुश्बू सी थी वहां जिसको मैंने अपने बच्पन में जहन में बसा रखा था उस खुश्बू को मैंने वहां मैसूस किया आज मैं उनके घर पे थी हाई ओर अपबा ये सच था ये सपना मैं अम्रिता पीतम के घर के सामने खड़ी थी मैंने जब डोर बेल बजाई तो दिल एक बहुत अजब अंदाज से धड़क रहा था उनको देखने की उछ सुकता थी इम्रोज से मिलने की उछ सुकता थी दिमाग में अम्रिता के लिखी वी नजमे गूम रही थी जो उन्होंने इम्रोज के लिए भी लिखी थी दर्वाजा खुला सामने अम्रिता के बड़े बेटे थे उन्होंने कहा कि इम्रोज अभी बजार तक गए हैं आप लोग अंदर आ जाओ ड्राइंग रूम में अंदर आते ही कई छोटी छोटी पेंटिंग्स कि पता चला इम्रोज आ गई हैं और आप उनसे मिलने फर्स फ्लोर पे जा सकती हैं रस्ते में सीरियों पर सुन्दर पेंटिंग्स एक सुन्दर सी छोटी सी मठी पेंट की रही और में दर्वाजे पर अम्रिता की किसी पंजाबी निजम की कुछ पंक्तियां लादम से लिखी हुई बहुत ही सधारन सा घर जहां अंदर दो महान हस्तियां रहती थी अंदर आकर मेंको इम्रोज ने एक छोटी सी मेज पर बिठाया वो छोटी सी मेज जहां अब इम्रोज अक्सर अपनी कवीता और नजम लिखते हैं उसके ठीक पीछे कुछ मुस्क्राते हुए से पौते सामने की तरफ रसोई गर जहां कभी अम्रोज के साथ रहकर वही पर इम्रोज उनकी मदद करते थे उसके लिए चाय बना देते यहां सब समान शीशे के यानि पारदर्शी जार में है कभी भी कोई समान खतम होता तो मैं उसको फिर से भर देता था यह इम्रोज ने मुस्क्राते हुए बताया अम्बिता को मैंने कभी कोई किसी चीज़ की कमी मैसूस नहीं होने दी ना उसको कोई परशानी हो फिर इम्रोज मुस्क्राते हुए बोले और बहुत सुंदर बात करी कि काश इंसान भी पारदर्शी शीशी की तरह होते न, जिसके अंदर झांक कर हम देख सकते कितनी सहस्ता से इम्रोज ने कितनी गहरी बात कर दी और मैं वही जो सोई घर के सामने मेज पर बैठी उस इंसान को देख रही थी जिसका जिक्र अम्रिता की नजमों में होता था एक सपना वो अक्सा देखा करती थी ये सपना उन्होंने लिखा भी है कि एक लंबा सा आदमी सफीद कुर्ते बजामे में कैन्वस और रंगों से कुछ पेंट गर रहा है ये सपना वो कई साल देखती रही इम्रोज ने हसते वे बताया हाँ, मुझसे मिलने के बाद वो सपना उनका कम हो गया सच में कोई इतना प्या करे और उसके जाने की बातों को अपनी एसासों को उस औरत को जिन्दा रखे किसी औरत के लिए इस से यदा खुश नसे भी और क्या होगी मैं जब बात करते हुए मैंने नोट किया इम्रोज ने एक बार भी अम्रीता के लिए था शब्द यूज नहीं किया उसमें उनकी हर शब्द में हैं शब्द था मैंने कहा आपने एक बार भी यूज ने किया उन्होंने का हाँ, अम्रीता तो यही है मेरे लिए तो वो कभी कहीं गई नहीं ये कहते हैं वे उन्होंने एक कोका कोला मेरे हाथ में फुमाई शर्म सी महसूस हुई इतना बड़ा शक्सियत अपने हाथ से हमें दे रहा है लेकिन उनके दिल में कोई अहंका नहीं था ता तो आँखों में सिर्फ प्यार अमरיתा के लिए उनकी बातों के लिए मैंने उनको देख कर कहा मैं तो अमर्टाजी से भी मिलना चाहती थी तुम बोले मिली क्यों नहीं? वो तो सबसे मिलती थी ये दराजा सबके लिए खुला रहता था तुम कभी भी आ सकती थी, पर तुमने अब आने में बहुत देख कर दी, मुझे सच में बहुत अफसोस हुआ, कि काश उनके दीचे जी मैं उनसे मिलने आ पाती हूँ, सामने जो मेरे शक्स था, वो आज भी पूरी तरह से अमृता की प्यार में डूबा हुआ था, वहां की जोरते में, आँखों में चपन, चमक और चेहरे पन नूर, शैद ही अमृता की प्यार का ही नूर था, संभोहन था, फिर मैंने उनसे पूछा, क्या मैं अमृता का रूम देख सकती हूँ, अरे क्यों नहीं, आओ, फिर उन्होंने में को पूरा घर दिखा दिया, यहां पहल अपना ही जादू बिकेर रही थी, इससे बेहतर ही कोई ड्राइन रूम और क्या हो सकता है, अमृता का कमरा ठीक वैसा था, जैसा उनक्यों होते हुए था, विस्तर पर बड़ी सर्वर्टे जैसे कह रही हो, कि अभी यहीं हैं अमृता, बस उठकर शैदर सोई करता की है, फ एक बहुत से बड़े बुक्षल्ट में कई किताबे सजी थी, अमृता की और कई अन्य देश विदेश के लेक होगी, बस सब कुछ जो था, वो मैंने समेट लिया अपने दिल में, और उस तमाम चीजों को उस हवा में मैंने महसूस किया, जो अपने साथ रहने का एसास करव पारे थे, इम्रोस ने बताया कि उन्होंने चालिस साल में कभी भी अमृता और मैंने एक दूसरे को I love you नहीं कहा, क्योंकि कभी भी हमें इस लफ्स की जरूरत ही नहीं पड़ी, वैसे भी प्यार तो महसूस करने की चीज़ है, उसको लफ्सों में तो ढाला नहीं जा सकता, बस हम एक दूसरे की जरूरत को समझ जाते थे, वो रात को दो बजे उठकर लिखती थी, उस वकत उसको चाय चाहिए होती थी, क्योंकि हमारे कमरे अलग-अलग थे और उसको रात को लिखने की आदत थी, मुझे अपने तरीके से पेंटिंग करनी होती थी, हमने कभी एक द उसको वक्त पर जो जरूरत थी, वो पूरी हो जाती थी, सच कितना प्यारा सा रिष्टा था ना दौनों के बीच, फिर उन्होंने कहा कि उसको सिगरेट की आदत थी, पर मैं नहीं पीता, पर खुद उसको लाके देता, मैंने पूछा क्या आपने उसको कभी बदलने की जा सकता हूँ, बहुत अच्छा लगा, यही तो प्रेम की प्रगास्टा है, इस से उपर प्रेम और हो भी क्या सकता है, एक एक लफ्स में प्यार था उनका अमरिता के लिए, मैंने फिर पूछा इम्रोज से कि आप अमरिता से कैसे मिले थे, वो बोले, अमरिता को अपनी कि किसी किताब के लिए कवर पेश बनवाना था, और इम्रोज से उसी मेंसे इसी सिस्रे में मुलाकात हुई, फिक गवह मुलाकात खुबसूरत रिष्टे में ढल गई हम दोनों को ही पता नहीं चला, अमरिता मेंसे साथ साल बड़ी थी, पर उस वकत बिना किसी समाज की परव अमिता को भी बहुत कुछ कहा गया, पर दोनों ने नहीं सुना, इम्रोज ने कहा कि मैंने उस वकत जब वो 40 साल की भी नहीं थी, उसकी पेंटिंग बनाई, कि 80 साल की होके वो कैसे लगेगी, उसके बाल सफेद की, चेहरे पर जुरियां बनाई, और जब उसके 80 साल की होने पर मैंने उसको वो पेंटिंग से मिलाया, तो वो पेंटिंग से यादा खुशूरत थी अमरिता, भला नकली रंग, असली सुन्दर्ता से कैसे मुकाबला कर पाते, यह प्यार कितना प्यारा है, जो करेव वही समझे, फिर उनसे कुछ बातें आज की राजनीती पर हुई, क उनकी लिखी कविताओं में उन्होंने कहा कि कुछ दुख या साया, यह कुछ खोने का डर मुझे नहीं दिखेगा, क्योंकि मेरे पास तो कुछ खोने के लिए है ही नहीं, जो यादा ता कविता या नजमों में होता है, क्योंकि मेरे पास जो भी कुछ है, वो मेरे पास ही लिटता है, सची तो कहा उन्होंने, अमिता जीवाँ हर रंग में, हर भाओं में, इम्रोज के रंगों में ढली वी थी, उन्हीं के लफजों में तो उन्होंने लिखा है, लोग कह रहे हैं कि उसके जाने के बाद तो उदास और अकेला रहे गया होगा, पर मुझे तो कभी वक कर एक दूसरे को कितनी देर तक देखते रहते हैं, और अपनी नजमें जिन्दगी को सुनाते रहते हैं, यह छोटी सी मुलाकात मेरी जिन्दगी का सबसे अनमौल यादगार पलों में से एक हैं, उनके कहें अनुसार फिर में उनसे जल्दी मिलूंगी, क्योंकि वक्त का त कि पुर। झाल में झादा जिक ब मुलाकात में लिग कर दैंने को से अनम